So hey guys welcome back to this channel. आज हम फिर से हमारा जो college review का सीरीज़ है उसे कंटिन्यू करेंगे और आज का वीडियो फोर्थ वीडियो है। तो आज हम कवर करेंगे Karad Government College के बारे में। सो, ये भी काफ़ी अच्छा कॉलेज है, गवर्नमेंट कॉलेज है, तो इसी के बारे में आज हम सब बात करेंगे। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, शेयर कीजिए लोगों को वीडियो हमारे अगर आपको पसंद आ रहा है तो। एंड शुरू करते हैं फिर वीडियो को। राइट, तो जैसे कि आप सबको फॉर्मेट तो पता ही है हम लोग college review कैसे करते हैं कि ये एक PDF होता है। तो जिनको नहीं पता है उन्हें बता देता हूँ कि PDF की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। जो डिस्क्रिप्शन में आपको एक टेलीग्राम का चैनल का लिंक मिल जाएगा। सो टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन करिए और वहाँ पर ये सारी PDF जो है वो आपको मिल जाएगी। तो PDF का कुछ चिंता मत कीजिए, आप लिख विक मत लीजिए किधर भी, क्योंकि ये सब आपको मिल जाएगा और इसमें सब चीज़ें कवर्ड है। तो चैनल जो तो जो टेलीग्राम का लिंक है उसे ज्वाइन करना आपको बेनिफिशियल ही होगा, तो Telegram Group ज्वाइन करिए। तो ऑब्वियसली सबसे पहले तो जो गवर्नमेंट कॉलेज का लोगो है, सो पहले तो ऑब्वियसली जो लोगो है उसी के साथ हम लोग इंट्रोड्यूस करते हैं कॉलेज को। तो लोगो दिया गया है। फिर गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ कराड़ का एस्टेब्लिशमेंट ईयर है जो है 1960, तो ये भी काफ़ी पुराना कॉलेज है। महाराष्ट्र के काफ़ी कॉलेजेस जो है वो पुराने कॉलेजेस है और इसी के वजह से इतना ज़्यादा रैंकिंग उन्हें हर बार मिलता है। उसके बाद अगर एड्रेस की बात की जाए तो वो भी यहाँ पर दिया गया है, तो लोकेशन क्या है आपको थोड़ा आइडिया आ जाएगा। उसके बाद जो मेन बिल्डिंग है उसका भी एक पिक्चर लगाया गया है। तो अगर हम बात करेंगे एन I R F ranking की, तो N I R F ranking जो है वो इसका 300 प्लस है। सो इससे 300 प्लस के जो रैंकिंग्स है वो डिक्लेयर नहीं की जाती है। तो एन I R F ranking तो मतलब वैसे भी इतना ज़्यादा मैटर नहीं करता है एन I R F ranking, तो उसके ऊपर ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे। ये एक ऑटोनॉमस कॉलेज है एंड ऑब्वियसली एक गवर्नमेंट कॉलेज है, तो ये काफ़ी एडवांटेजेस होता है ऑटोनॉमस कॉलेज के बारे में, तो आपको सबको पता ही है। तो मैंने लास्ट टाइम भी बोला था अगर आपको ऑटोनॉमस कॉलेजेस के ऊपर वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि अगर आपको ऑटोनॉमस कॉलेजेस के ऊपर वीडियो चाहिए तो, तो वो भी हम लोग बना देंगे। ये अफिलिएटेड है छत्रपति और शिवाजी यूनिवर्सिटी से। सो उसके बाद अगर हम बात करेंगे तो 40 एकर्स का campus मिलता है। तो 40 एकर्स का campus काफ़ी अच्छा है, उसमें मतलब कि काफ़ी जो चीज़ें हैं वो इंक्लूड की जाती है, तो काफ़ी बड़ा campus है। फ़ीस की बात की जाए तो फर्स्ट ईयर के लिए वो फ़ीस 69,000 होती है और उसके बाद वो सेकेंड ईयर से आगे मतलब सेकेंड थर्ड फोर्थ ईयर में वो आपको 83,000 हो जाती है। तो अगर हम लोग देखें तो फिर फर्स्ट ईयर में तो आपका मतलब कि सारे ईयर्स में आपका कैटेगरी वाइज कम कम हो सकता है फ़ीस, तो उसकी कोई चिंता की बात नहीं है। अगर हम लोग बात करें हॉस्टल फ़ीस के बारे में तो seven hundred and seven thousand seven hundred yearly है और मेस फीस 9,300 है जो सेमेस्टर वाइज है। सो ये थोड़ा सा आप देख लेना कि क्या है एग्जैक्टली सीन। उसके बाद अगर हम मोड ऑफ admission की बात करें तो वो सी ई टी के थ्रू ही हो सकता है एंड jee mains का भी स्कोर थोड़ा सा कंसिडर किया जाता है। तो अगर हम लोग cutoff की बात करें तो इसमें आप जैसे देख सकते हो कि यहाँ पर सारे रैंकिंग्स दिए गई है, तो आप रैंकिंग वाइज आप खुद ही देख सकते हो कि आपका क्या cutoff आता है, आपका क्या रैंकिंग आता है एंड उसके ऊपर आपका क्या cutoff आ सकता है। तो cutoff की लिस्ट तो काफ़ी अच्छे से मैंने बना के दी है, ये सेकेंड राउंड के cutoff है, तो फिर आप उस हिसाब से भी देख सकते हो कि फर्स्ट राउंड के cutoff क्या हो सकते हैं। उसके बाद फैसिलिटीज़ की बात करें तो वेल इक्विप्ड जिम तो होता ही है सारे कॉलेजेस में, जिसमें हॉस्टल है उसकी बात कर रहा हूँ। उसके बाद बैडमिंटन कोर्ट है, फिर बास्केटबॉल कोर्ट है, वॉलीबॉल कोर्ट भी है, और बेसिक फॉर स्पोर्ट्स फैसिलिटीज़ सबको प्रोवाइड की जाती है। वाईफाई फैसिलिटी काफ़ी अच्छी है, post office and ATM facilities provide की जाती है, हेल्थ केयर एंड कैंटीन तो सभी होता है। लाइब्रेरी की बात की जाए तो काफ़ी अच्छी लाइब्रेरी है इनकी, जिसमें ऑलमोस्ट 56,000 बुक्स का कलेक्शन है, फिर अलग अलग आई ट्रिपल ई पेपर्स वो सब भी है, फिर एन पी टी ई एल के भी काफ़ी डॉक्यूमेंट्स जो है वो वहाँ पर प्रेजेंट है। तो ऐसा जो कंटेंट है या फिर जो रिसोर्सेज है उसकी आपको कमी महसूस नहीं होगी, काफ़ी अच्छे मतलब कि ये सब दी गई है। उसके बाद सबसे मेन चीज़ पे आता है जो है placements. सो प्लेसमेंट की बात करें तो एवरेज package 4.5 लैक्स है। सो ये भी मतलब कि ठीक ठाक ही कॉलेज का package है। उसके बाद हाईएस्ट package की बात की जाए तो वो 21 लाख है। सेवेंटी वन कंपनीज विजिट करती है हर साल कॉलेज को and overall placement is average. मतलब कि ठीक ठाक कॉलेज है, uh, इतना भी मतलब कि खास प्लेसमेंट नहीं, लेकिन इतना बुरा भी नहीं है। उसके बाद अगर हॉस्टल की बात की जाए तो हॉस्टल में आपके वन सेवेंटी नाइन रूम्स हैं एंड फाइव फोर्टी फाइव बेड्स हैं। सो इसमें ये बॉयज़ हॉस्टल की है एंड गर्ल्स हॉस्टल की बात की जाए तो एटी रूम्स है एंड टू फोर्टी बेड्स है। सो आप देख सकते हो कि थोड़ा सा मतलब कि आपको प्रॉब्लम तो आने ही वाला है हर एक कॉलेज में जो रूम्स है उसका अवेलेबिलिटी का, लेकिन आप थोड़ा रेंट करके कुछ करके आप कर ही सकते हो। कॉमन टीवी रूम्स तो होती ही है। उसके बाद हाई स्पीड इंटरनेट दिया गया है हर एक कॉलेज के जो मतलब कि रूम है उसे। उसके बाद ऐसे कोई इलेक्ट्रिसिटी का इशू है नहीं। फिर सोलर वाटर हीटर्स ये सब चीज़ें जो है वो आपको दी जाती है। सो इसमें भी कोई प्रॉब्लम है नहीं, आपको जो फैसिलिटीज़ है वो काफ़ी अच्छी प्रोवाइड की जाती है। उसके बाद फेस्ट की बात करें तो फेस्ट में आविष्कार करके एक नेशनल लेवल का टेक्निकल इवेंट होता है जिसमें काफ़ी मतलब अलग अलग कॉलेजेस जो है वो पार्टिसिपेट करते हैं। सो ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। उसके बाद हम एंड में आएंगे गैलरी की तरफ। तो गैलरी में जैसे हम लोग हर बार अलग अलग फ़ोटोज़ डालते हैं तो पहला तो सबसे पहले उनका मेन campus का फ़ोटो है, उसके बाद आप देख सकते हो अंदर के कैंपसेस जो है उसके फ़ोटोज़ हैं। सो ये काफ़ी पुराना कॉलेज है, इसलिए सारे बिल्डिंग्स जो भी जो है वो काफ़ी आपको पुरानी दिखेगी। तो I guess यही है पूरे वीडियो में। तो आपको और भी डाउट्स आ रहे हैं तो फिर टेलीग्राम पर आप सीधा पूछ सकते हो कि क्या आपके और डाउट्स हैं, या फिर कमेंट में भी आप पूछ सकते हो कि अगर आपको कोई cutoff के बारे में कुछ डाउट है या फिर कोई आ, कोई भी डाउट है, आ, कोई भी अगर बेसिक डाउट्स है तो आप कमेंट में तो आप बता ही सकते हो। एंड आपको कैसा लग रहा है ये वीडियो सीरीज़ ये भी आप कमेंट में बता सकते हो। So I guess that's it from my side. अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ शेयर कीजिए लोगों के साथ, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को and stay tuned to this channel. Thank you.